लो एवरीवन वेल्कम बैक टू माई यूट्यूब चैनल मेरा नम है दुरूव और आप देख रहे हैं दुरूव ना रहे हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज हम बात करेंगे बिजनस मोडल सेल ग्रोथ के बारे में कि अपने बिजनस की सेल ग्रोथ कैसे कर सकते हैं और ऐसे मैं आपके लिए भूत सारी सीरिज लाता रहूंगा चोटी चोटी वीडियो चोटे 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 टिप्स लेके और आपको मैं ऐसे ऐसे चीज़े बताता रहूंगा तो इसके लिए आपको सिर्फ एक चीज करनी आपको गया करना है सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करना है और आगे आने वाली वीडियो उसको देखना है क्योंकि आपको वडिफ चाहिए होगी अगर आपको कोई बिजनस है तो या फिर अगर आपको बिजनस खोलने के बारे में सोच रहे हैं तो उसके बारे में उसके बारे में आपको जानने के लिए कि टिप्स की बहुत जिरूरत होगी तो इसलिए सबसे पहले हम बात करने वाले हैं सबसे पहली अप्रोच के बारे में सबसे पहली अप्रोच है हमारी F2 अप्रोच सो F2 अप्रोच ये अदर क्या है कि feel and fill feel and fill आपको अप्रोच पताने वालों में क्या होती है feel यानि कि एक customer को emotionally उसको इतना टैस्ट कर दो अपने product के साथ यानि कि उसको product के बारे में इतना कुछ समझाओ इतने बारे बताओ जिससे कि वो अपना product लेने के लिए एक दम उतावला हो जे और लेना चाहे उसको उस product को वो लेना चाहे तो जैसे कि मैं आपको एक एक आपने washing machine की एड देखी होगी या वोशिंग मशीन के स्पैसिफिकली powder की एड देखी होगी क्या होता है पाउडर की एड में एक लेडी जो होती है वो काम कर रही होती है ठीक है और उसके हाथ जो हैं खराब हो रहे होते हैं और लास्ट में उसका पती आता है वो कहते कि आपके हाथ यह खराब हो रहे हैं यह वह हो रहे हैं मतलब खराब हो रहे हैं तो वह क्या करते हैं एक तरह स इमोशनली उनसे अटैच कर लिया उसके बाद गया कहते है कि वह यह वाला वोशिंग पाउडर यूज करो इससे तुम्हारे हाथ सोफ्ट रहेंगे तो आपने देखा कि उन्होंने क्या करा है इमोशनली अटैच कर लिया ठीक है ओर आपने और देखी ओगी BON VITA वाली destinations वादी क्या होता है कि एक बच्चे को कहते हैं कि अपनी ममी को क्या हो की BON VITA पिलाए इस से कहने का क्या मदब है बच्चा जाएगा अपनी ममी पास अपनी ममे पास जाके कह Happy responsible हमें दोlos तो बोनवीटा पीना है इस वज़े से क्या है कि लोगों को या फिर बच्चों को अपने पेरेंट्स जो है वो लेकर देंगे बोनवीटा इससे क्या करा उसने इमोशनली उनसे अटैच हो गया वो बंदा इससे क्या हुआ आपका प्रोड़क्ट तो भी कैसी आपकी मार्केटिंग भी हो रही है और आपकी अड्विटीजमेंट करने का फायदा भी हो रहा है क्योंकि बहुत सारी अड्विटीजमेंट ऐसी होती है जिनको करने के बाद भ सही कि कि आपकी बिजनस की अगर घ्रोफ आपकी बिजनस को प्रोफिट होगा प्रोफिट तो इसका मतलब कि आपके पास पैसे आने वाले हैं और आपकी बरने वाली तो जैबे बरने वाली आएकि फिल pockets so यानि कि आपकी pockets भरेंगी कैसे आपका sale ज्यादा होगी और आपका business grow करेगा और आपकी goodwill सब कुछ आपका business का बढ़ जाएगा ऐसे बहुत सारे tips में आपके लिए लाता रहूंगा अलग-अलग वीडियो में तो इस चैनल को subscribe कर लीजिए और आपके लिए बहुत सारी वीडियो आने वाली है तो अगली वीडियो के अंदर मिलते हैं okay thank you bye